तो यहाँ पर आपका ये चार अंक जो भी आएगा, देखिए यहाँ पर आपका चाहे वो तीन अंक का है या चार अंक का है, जो भी आएगा आप पोएम लिख देंगे तो आपको मार्क मिल जाएगा। कोई भी मेहनत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, पोएम्स आपको याद करना है बस, आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर आपका एक पोएम है, यहाँ पर मैंने येलो कलर से इसको हाईलाइट किया है, तो आप समझ सकते हैं कि आपका यहाँ पर ये जो लाइन है, यहाँ पर लिखा रहेगा कि write four lines of any poems pre, आपका मतलब जो यहाँ पर पोएम्स लिखना है वो आपके इस पेपर में आया ना हो, मतलब कि वो यहाँ पर लिखा हुआ है वो आपका प्रिस्क्राइब्ड ना हो, कहाँ पर, इन योर सिलेबस, ठीक है, मतलब आपके उसमें से प्रिस्क्राइब्ड हो, आपके जो बुक है सिलेबस में है उसमें से हो, बट आपका जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि do not, लिखा हुआ है कि do not copy the lines given in your question paper, मतलब बोला जा रहा है कि अपने क्वेश्चन पेपर में जो लाइंस हैं उनमें से कॉपी नहीं करना। सीधी बात बोला जाए तो मतलब आपके जो बुक पेपर में जो आया हो उसको नहीं लिखना है। पोएम्स आपको जो लिखना होगा वो आपकी बुक में हो लेकिन आपके पेपर में ना हो, अभी जो पेपर आप कर रहे हो। तो ये चीज़ यहाँ बताएगा। तो कुछ पोएम्स है यहाँ पर, आप सामने देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छे अच्छे पोएम हैं, तो इनको उस तरीके से समझना है जैसे कि आप पेपर में वहाँ समझते हैं। तो ये आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ये आपका यहाँ से लेकर के यहाँ तक पहला पोएम था। पहला पोएम आपको समझ सकते हैं कि पहला पोएम में आपको यहाँ पर क्या बताया गया है, वो सारी चीज़ें याद करना है, बताया गया कि कोई नहीं। यहाँ पर दूसरा पोएम है, यहाँ पर दूसरा पोएम है, कौन सा दूसरा पोएम है। दूसरे पोएम में अगर हम पढ़ते हैं देखिए यहाँ पर some say word will end in fire, some say in ice, from what I have tasted of desire I hold with those who favour fire, but if it has to perish twice I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. देखिए यहाँ पर आपका जो भी पोएम है, एक पोएम हम पेपर आने से पहले पहले आपको हम एक पोएम ऐसा बनाएंगे, उसको हम आपको गाने की तरह learn करवा देंगे, आपको याद भी हो जाएगा और स्पेलिंग भी लगभग लिख लेंगे आप, उसको हम याद करवा देंगे। ये पोएम इनमें से अगर आप याद कर पाते हैं तो याद कर लीजिएगा, बाकी हम जो बता रहे हैं उसको याद करवाएंगे। एक central idea और एक पोएम हम, हम आपको ऐसे learn करवाएंगे ना कि आप उसको सॉन्ग की तरह, कहानी की तरह याद कर लेंगे, लिख भी लेंगे। बस आपको ध्यान देना है कि वो वीडियो जब पड़ेगी तो आप हमारे चैनल से स्टे रहना। यहाँ पर देखिए तीसरा पोएम है आपका, यहाँ पर है He stalks in his vivid strip and the few steps of his cage.
on pads of velvet quiet in his quiet rage. He should be lurking in shadow and sliding through long grass near the water hole. ये आपका थर्ड पोएम है और यहाँ तक है वेयर पम्प्स डियर पास। ये आपका a T a tiger in the zoo. देखिए यहाँ पर जो पीछे पीछे आपका पाठ लिखा हुआ है, जो आपका पोएम्स का नाम है, तो आपका यहाँ पर है फायर एंड आइस से है या टाइगर इन the zoo से है। इसी तरीके से आपका आपका अमांडा से है, जैसे जो कि यहाँ पर है don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders Amanda, stop that slouching and sit up straight Amanda, did you finish your homework Amanda, did you tidy your room Amanda, I thought I told you clean your shoes Amanda. मतलब यहाँ पर जो है आपको चार पोएम दिए जा रहे हैं, चार पोएम में से एक पोएम याद कर लेना, काम आपका बन जाएगा। ये रहा पोएम की चर्चा। इसके बाद हम चलेंगे central idea दिखाते हैं, और central idea आपको कौन-कौन से हैं और, और आपको कौन-कौन से learn करना है central idea, वो भी यहाँ पर हम बता देते हैं अभी से ही। चलिए हम अगले पेज पर चलते हैं और central idea की चर्चा। central idea आपको यहाँ पर मिलेगा, write and central idea of any one of the following poems above forty fifty words three, मतलब तीन अंकों का आने वाला है आपका। यहाँ पर तीन अंकों का आएगा। आपको कविता का केंद्रीय भाव लिखना होगा। central idea मतलब केंद्रीय भाव, उसका जो मेन भाव होता है, जो उसके वो कविता किस लिए बनाई गई है, उसके रूप में आपको एक डिस्क्रिप्शन देना होता है। यहाँ पर पहला जो central idea है, यहाँ पर डस्ट ऑफ स्नो, क्या है डस्ट ऑफ स्नो, जो कि आपके इतने ईयर में आपका पेपर में आया था। और central idea आपका कुछ इस तरीके से है, इसको आपको पढ़ना अगर है तो आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर दूसरा central idea है फायर एंड आइस से, जो कि यहाँ पर भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। और अगले पेज पर आपका कुछ यहाँ पर central idea है, यहाँ पर इतने central idea है आप देख सकते हैं। तीसरा है a tiger in zoo, the trees, how to well wild animals, fox, the wolf poem and the tales of custard and dragon. और उसके बाद अमांडा फॉर एनी चेक। आपका यहाँ पर देखिए जो एग्जाम्पल मतलब जो पोएम्स का central idea मेन है ना, उसको मैं यहाँ पर बताता हूँ आपको कि आखिर मेन कौन सा है। तो मेन की मैं यहाँ पर बताने चल रहा हूँ आपको, मेन कौन सा आपको learn करना है, याद करना है आपको कौन सा मैं यहाँ पर बताने चलता हूँ। सबसे पहला काम क्या करना है, आपको learn कर लेना है यहाँ पर ए टाइगर का, कौन सा फर्स्ट नंबर पर आपको याद कर लेना है a tiger in the zoo, ये याद कर लेना है। दूसरे नंबर पर आपको याद कर लेना है, यहीं पर अगर आप देख रहे होंगे the trees, ये आपको दूसरे नंबर पर याद कर लेना है। अगर जो दो central idea याद कर सकता है, तीन दोनों में से याद कर लीजिए, आपका एक आ जाएगा। नहीं तो आपको बैक चलना है। यहाँ पर अगर आपको देख रहे हो तो यहाँ पर जो आपका पहला पार्ट है डस्ट ऑफ स्नो, इसको याद कर लीजिए। तीन आपके लिए काफ़ी, अगर चार याद करना चाहिए तो फायर एंड आइस से भी याद कर लीजिएगा। मतलब मैं अगर बोलूँ सीधी बात, अगर चार याद कर लेते हैं तो दो दो इसमें से फंसने वाले हैं आपको, दो फंसेंगे, नहीं तो एक तो पक्का ही है, एक तो कोई काट ही नहीं सकता है, लेकिन दो आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, अब रही बात इनको कैसे वहाँ पर आपको करना है, आपको कैसे करना है, वो सारी चीज़ें एक बार हम इसमें दर्शा देते हैं। इसको आपको इस तरीके से करना है कि जो चीज़ें लिखी गई हैं, मतलब आपको हेडिंग एक डालना है, एक हेडिंग डालेंगे और हेडिंग के अंदर आप central idea हेडिंग डालेंगे और उसको जैसे मुझे डस्ट ऑफ स्नो से लिखना है, मुझे डस्ट ऑफ स्नो से लिखना है तो मैं इसको हेडिंग डालूंगा और central idea लिखूंगा, या फायर एंड आइस से लिखना है तो मुझे फायर एंड आइस का हेडिंग डालना है, central idea लिखना है और उसके बाद उसमें जो भी चीज़ें हमें लिखना है उसको हम वहाँ पर दर्शाएंगे। जैसे मैं एक पेज लेकर के और आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। चलिए मैं एक पेज लेकर के आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं एक पेज लेता हूँ और इसका कलर चेंज करके मैं आपको दिखा देता हूँ। अब चलिए देखिए, सबसे पहला काम क्या करना है, मुझे लिखना है किस पर, मैं उसको पहले दिखा दूँ। मुझे लिखना है यहाँ पर फायर एंड ड्यू पर लिखना है। किस पर लिखना है, फायर एंड ड्यू पे लिखना है, वो सॉरी फायर एंड आइस पे लिखना है। अगर हम फायर एंड आइस पे लिखेंगे तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, हमें सबसे पहले इस जो जिस पर लिख रहे हैं उसका क्रमांक, जैसे उस वो ए पर हो, बी पर हो, सी पर हो, जहाँ पर उसका क्रमांक लिख करके हम उसको लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम लिखने चल रहे हैं, देखिए उसी तरीके से आपको भी लिखना है। अपना कलर सेलेक्ट करिए, जो भी पेन से आपको इसको एक हेडिंग की तरह लिखना है तो आप लिखिए। तो हमें उसको बीच में लिखना है। मान लीजिए मेरा बी सेक्शन है तो मैं इसको बी पर ऐड करूँगा, मैं इसको बी पर लिखूंगा। किस पर लिखूंगा, ये मैं बी पर लिखूंगा, बी, ठीक है। और यहाँ पर लिखूंगा क्या, मतलब फायर, फायर एंड आइस, ठीक, फायर एंड आइस। ये इसके नीचे हम एक लाइनिंग कर देंगे, ऐसे लिख लेंगे। उसके बाद हमें अपना कलर थोड़ा सा चेंज कर देना, अगर दो कलर आपके पास है तो चेंज कर दीजिएगा। यहाँ पर आप इसको अदर कलर से लिख दीजिएगा, जिसका central idea लिखना हो तो आप यहाँ पर डालिएगा central idea, क्या central idea. देखिए इसको थोड़ा सा आप कलर चेंज कर रहे हैं, साथ ही साथ इसका साइज भी कम ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि तभी अच्छा लगेगा। सेंट्रल, central idea, ठीक है। अब यहाँ पर आपने इस हेडिंग को लिख दिया, ओके।
अब इसमें आपको लिखना है, इसमें आपको लिखना है। अब इसमें जो भी चीज़ें आपने याद की हैं, पूरा कंफर्म इस तरीके से नहीं याद है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको जो जिस तरीके से learn किया है वही लिखिए। लेकिन आपको ध्यान देना है पहले दो चार लाइन, कम से कम दो लाइन, दो सेंटेंस तीन सेंटेंस एकदम करेक्ट लिखिए ताकि एक प्रभाव जमाए, ये ध्यान देना। जैसे यहाँ पर लिखा है the poet has tried to bring the difference between the fire and ice, मतलब पोएट जो है, जो कवि है, इसमें कह रहा, वो कोशिश कर रहा है डिफरेंसेज करने की, किसके बीच में, फायर और आइस के बीच में, ठीक है। और उसको यहाँ पर बता रहा है which represent two different kinds of people, और इसमें पीपल के लोगों के दो टाइप को के रूप में इसे प्रेजेंट कर रहा है। ये सारी चीज़ें आपको समझ बूझ कर अपने तरीके से काम करना है। तो यहाँ पर हम अगर लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं, जैसे कि मुझे लिखना था क्या कि the poet the try to brings the difference, यहाँ पर लिख देंगे। तो ऐसे आपको लिखना है, जैसे कि मैं लिखता हूँ यहाँ पर, इसको थोड़ा और बारीक कर दूँ तो बताऊँ, और बारीक कर दिया मैंने, ऐसे लिखना है। अभी हम यहाँ पर बारीक करने से क्या मतलब, इसको मैं ऐसे कर देता हूँ। अब यहाँ पर ऐसे लिखेगा the poet, ऐसे लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको यहाँ पर स्टार्ट करना है, ये लाइन पूरा जाना है, और मतलब जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, एक यहाँ पर ये लाइन पूरा जाएगी, यहाँ से आधे स्टार्ट है पूरा, फिर हर एक लाइन स्टार्ट से होनी चाहिए, ठीक है। तो उसी तरीके से आपको लिखना है, एकदम कम्प्लीटली आपको उसी तरीके से लिखना है। तो यहाँ पर the poet has, जैसे मैं यहाँ पर पूरा अगर एक लाइन में जैसे ही पूरा हो जाता हूँ, ट्राई टू सॉरी टू डिफरेंस, आपको यहाँ सब नहीं लिखना, आप अगली लाइन जो आपकी यहाँ पर लाइनिंग होगी ये पूरी हो जाएगी, ये लाइनिंग। तो यहाँ पर आपको लिखना है, इसको थोड़ा इस लाइन को क्रॉस कर मतलब छोड़ दीजिएगा, ठीक है, इस लाइन को छोड़ दीजिएगा, डिफरेंस बिटवीन, ठीक है। अब ये लाइन पूरी आपकी हो जाएगी यहाँ तक, ये लाइन, फिर अगली लाइन, फिर अगली लाइन, ऐसे ऐसे आपको लाइनें पूरा करना है। और आपको लिखना है कितने, चालीस से पचास शब्दों में, चालीस से पचास वर्ड में आपको ये central idea पूरी कर देना है। तो इस तरीके से central idea लिखिए, पोएम लिखिए और आप अपना मार्क आराम से बढ़ाइए बिना learn किए कोई अधिक। तो इतने central idea में से आपको फंस जाएगा। पोएम आपको मैं बता भी दूंगा लास्ट में, अभी से भी एक याद कर सकते हैं।
यहाँ पर हमारा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप ये फ्री का नंबर अंक ले सकते हैं बिना कुछ ज़्यादा पढ़े। अभी से आप तैयारी कर देंगे तो central idea और पोएम दोनों आपको याद हो जाएगा, इसलिए मैंने बताना चाहा। तो ज़रूर याद कर लीजिए। अगर बाकी और छोटे छोटे पोएम चाहे central idea, तो एक आपका यहाँ पर जो अमांडा के नाम से है, इसको अगर आप learn करना चाहते हो तो learn कर लीजिएगा। ये भी बहुत छोटा सा पोएम है, इसमें जितने भी हमारे सेंटेंसेस हैं बड़े छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं, इसको भी आप कर सकते हैं। मतलब एक आ, ऐसे इसमें ऐसा रहता है कि कुछ शब्द जो इस्तेमाल होंगे, जो वर्ड्स इस्तेमाल होंगे, बड़ा इजी इस्तेमाल होते हैं, इसको भी आप learn कर सकते हैं, ठीक है। आ, तो ठीक है, आप जैसे भी इस्तेमाल करना चाहें आपके ऊपर है, कोई भी सभी अपने लिए सरल भी हैं कठिन भी हैं, तो इसको यूज करना है आपको। central idea और पोएम दोनों learn कर लेना है। हमारे चैनल पर नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चेक करेंगे तो आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट मिलेगी। आपके हिसाब से अगर आप नहीं पढ़े हैं ज़रूर चेक करिए, ज्वाइन करिए, सारी क्लासेस देखिए, वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो आपको चाहिए, चाहे इंग्लिश की हो, चाहे मैथ्स की हो और चाहे साइंस की हो, तीनों टाइप की क्लासें आपको मिलेंगी। तो ज़रूर एक बार विजिट करिए, डिस्क्रिप्शन चेक करिए और सारी प्लेलिस्ट चेक करिए। अगर अच्छा लगे video like share comment subscribe जरूर करिए। पेज को हमारे पाने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, नहीं तो फेसबुक पेज चेक कर लेना, TECHNO plus study, आपको पेज मिल जाएगा, वहाँ पर हमने पेज क्रिएट किया भी। चलिए चलते हैं।